इस आज हमने आदरणीय उप मुख्यमंत्री जी को कहा कि राज्य में आपके गृह जिला गोपालगंज में भी पारा Medical Collage है, वहाँ पर ट्यूटर डिमॉन्स्ट्रेटर लेक्चरर नहीं है और यही हाल राज्य के तमाम पारा मेडिकल कॉलेजों का है। जब ट्यूटर डिमॉन्स्ट्रेटर नहीं रहेगा तो बच्चों का पढ़ाई क्या होगा? सत्र दो चार साल लेट चल रहा है, आखिर ऐसे कब होगा?
बिना टेक्निकल स्टाफ के सर कोई भी अस्पताल संचालित नहीं किया जा सकता है। अगर राज्य का स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार चाहिए तो प्रत्येक अस्पताल में टेक्निकल स्टाफ के पदों को भरना पड़ेगा। जो लैब टेक्नीशियन के छात्रों को हटाया गया, जिन्होंने अपना जान जोखिम पर डालकर नौकरी किया, सेवाएं दी, उनको फिर से बहाल किया जाए, ये हमारा स्वास्थ्य मंत्री से निवेदन है।
चलिए नमस्कार, आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। देखिए, राबड़ी देवी जो बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास के बाहर खड़ा हूं और बिहार के स्वास्थ्य मंत्री और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव भी इसी आवास पर रहते हैं। आप देख सकते हैं दस सर्कुलर आवास है, यहाँ पर काफ़ी भीड़ है तेजस्वी प्रसाद यादव से मिलने के लिए या लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए लोग आते हैं। जब भी लालू प्रसाद यादव पटना में होते हैं तो लोग की भीड़ लगती है। तेजस्वी प्रसाद यादव की आवास के बाहर देखिए लालू से मिलने के लिए लोग की भी भीड़ है। वहीं बात करें तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से पारा मेडिकल के स्टूडेंट हैं जो तेजस्वी प्रसाद यादव से मिलने के लिए, वो स्वास्थ्य मंत्री भी हैं, लगातार या आंदोलन भी कर रहे हैं। इनसे जानते हैं कि आखिर तेजस्वी प्रसाद यादव जो बिहार के स्वास्थ्य मंत्री हैं, उनसे मुलाकात हुई, क्या कुछ बातें हुई?
देखिए, माननीय उप मुख्यमंत्री से स्वास्थ्य मंत्री जी से आज हम लोग दिन भर मिलने का इंतजार करते रहे और आखिर में अभी कुछ देर पहले हमारी मुलाकात हुई है। हमने उनका ध्यान अपनी मांगों की ओर खींचने का कोशिश किया, उनके संज्ञान में लाने का प्रयास किया। राज्य में पारा मेडिकल काउंसिल का गठन नहीं हुआ है, जबकि देश के अन्य सभी राज्यों में पारा मेडिकल काउंसिल का गठन हो चुका है। भारत सरकार का दिशा निर्देश था कि 2021 में ही कि छः महीना के अंदर में सभी राज्यों में पारा मेडिकल काउंसिल का गठन करना है, जो नहीं हुआ। हमने उन पर कहा तो उन्होंने कहा कि हम लोग इसका फाइनल कर लिए हैं, लेकिन अभी क्या फाइनल किए हैं भगवान जानता है, हम लोग नहीं जानते।
आप लोग लगातार आंदोलन कर रहे थे, आंदोलन का निष्कर्ष निकला कि नहीं, इस संबंध में बातें हुई कि नहीं?
देखिए देखिए आंदोलन का निष्कर्ष नहीं निकला है। 2022 में जो बहाली आई उसको भी अचानक से 2023 में रद्द कर दिया गया। ओटी असिस्टेंट, एक्सरे टेक्नीशियन, हम चाहते हैं कि उसको सरकार रिस्टोर करके तत्काल उस नियुक्ति प्रक्रिया को पूरा कराए। साथ ही साथ लगभग 12 तरह के रूल, नियमावली जो 12 तरह के पदों के लिए है, lab technician, OT technician, ECG technician, dresser, sanitary inspector, इन पदों पर नियमावली लंबित है और उस नियमावली लंबित होने के वजह से नियुक्तियां नहीं आ रही है, विज्ञापन नहीं प्रकाशित हो रहा है। हम हमने उनका ध्यान खींचा कि इस नियमावली को जल्दी क्लियर कीजिए, क्योंकि सरकार जो डेढ़ लाख नियुक्ति की बात कर रही है वो आज नहीं पाँच साल से बात हो रहा है, लेकिन वो धरातल पर तब आएगा जब नियमावली क्लियर होगी और वैकेंसी क्लियर होगा। साथ ही साथ एक बात और आपका आपको कहना चाहेंगे कि आज हमने आदरणीय उप मुख्यमंत्री जी को कहा कि राज्य में आपके गृह जिला गोपालगंज में भी पारा Medical Collage है, वहाँ पर ट्यूटर डिमॉन्स्ट्रेटर लेक्चरर नहीं है और यही हाल राज्य के तमाम पारा मेडिकल कॉलेजों का है।
चलिए
जब ट्यूटर डिमॉन्स्ट्रेटर नहीं रहेगा तो बच्चों का पढ़ाई क्या होगा? सत्र दो चार साल लेट चल रहा है, आखिर ऐसे कब होगा? तो जी
चलिए देखिए, लगातार अभी कुछ दिन पहले भी आंदोलन कर रहे थे, जो लैब टेक्नीशियन थे वो आंदोलन कर रहे थे कि तीन साल नौकरी किया कोरोना काल में और उनको हटा दिया गया, चयन मुक्त कर दिया गया दो तारीख को।
भैया प्रणाम।
अब उसको किस रूप में देख रहे हैं आप?
राम भैया।
आपकी संगठन है पैरामेडिकल।
सर ये शर्मनाक स्थिति है सर। जो बच्चे जिन्होंने लैब टेक्नीशियन के अगर हम लोग बात करें, जिस टाइम महामारी था, अपने जान पर खेलकर सभी छात्रों ने सेवा देने का काम कर दिया और मात्र ग्यारह हज़ार रुपये महीने के पर उनको रखा गया था, आउटसोर्सिंग पर उनको रखा गया था। उन्होंने तब सेवाएं दी जब ज़रूरत थी सरकार को और अस्पताल को। और अभी ये वाक़या है कि सर जब कोरोना समाप्त हो चुका है फिर भी आने वाला है, उसको हटा दिया गया है। जो वैकेंसी सर आन तीन साल पहले से हम लोग लगातार लगे हुए रहते, डिप्लोमा दो साल का पाँच वर्षों में हो रहा है, उसके बाद पाँच साल आंदोलन करवाए, फिर वैकेंसी दिया, फिर वैकेंसी वापस हो गई है। अब सरकार कह रही है, आदरणीय स्वास्थ्य मंत्री कह रहे हैं कि डेढ़ लाख वैकेंसी कब आएगी, हम लोग उसके उम्मीद में हैं। जो वैकेंसी जो लोग जॉब कर रहे हैं तो उनको भी हटाया जा रहा है। और जो वैकेंसी आई थी ओटी का, ईसीजी का, एक्सरे का, जो इम्पोर्टेंट पद है, बिना टेक्निकल स्टाफ के सर कोई भी अस्पताल संचालित नहीं किया जा सकता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अगर राज्य का स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार चाहिए तो प्रत्येक अस्पताल में टेक्निकल स्टाफ के पदों को भरना पड़ेगा, तब जाकर ही आप अस्पताल में।
दे, देखिए नीतीश और तेजस्वी तेजस्वी जी हमेशा कहते थे कि युवाओं को रोजगार देंगे, रोजगार देने का सिलसिला भी चालू हो गया, दस लाख भर्तियां भी आ रही है। शिक्षा विभाग हो, अब खेल विभाग में भी कुछ दिन पहले नियुक्ति पत्र बांटी गई, अब जल संसाधन विभाग की बात करें तो नियुक्ति पत्र बांटी गई। आखिर कब स्वास्थ्य विभाग में इस तरह से आप लोग दर दर की ठोकरें खाएंगे?
देखिए, बीते हम लोग पाँच साल से ठोकरें खा रहे हैं पारा मेडिकल छात्र। अभी बिहार में लगभग दो लाख रिक्त पदें खाली है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग में तेजस्वी यादव बीते तीन साल पहले से बोल रहे हैं डेढ़ लाख जो वैकेंसी आने वाली है वो पेपरबाजी होता है, सिर्फ पेपरबाजी होता है, धरातल पर कुछ नहीं है। हम लोग का O T x ray ECG का जो वैकेंसियाँ आई थी 2022 अगस्त में, उसको 4 दिसंबर को 2023 में रद्द कर दी गई है। फिर से इसका नियमावली बनाएगी तो दो साल लग जाएगा टाइम, तब तक में बच्चे।
मतलब आप क्या चाहते हैं तेजस्वी से, क्या कुछ बातें हुई?
देखिए, अब चाहते हैं बात हुआ, उन्होंने बातों को पूरी तरीके से सुना है। उनसे हाथ जोड़कर विनती है कि सर जो वैकेंसी पहले आया था, जिनको कैंसिल किया गया है नियमावली फिर से बनाने के लिए, उन्हीं को फिर से वापस लाकर जो लड़के हैं जिनका एज एक्सपायर हो रहा है वो लोग कहाँ जाएंगे? जब तक आपका नियमावली बनेगा तब तक एज एक्सपायर हो जाएगा। बहुत सारे छात्र हैं, उनको बैक करके वो छात्रों को नियुक्ति दिया जाए। और जो लैब टेक्नीशियन के छात्रों को हटाया गया, जिन्होंने अपना जान जोखिम पर डालकर नौकरी किया, सेवाएँ दी, उनको फिर से बहाल किया जाए। ये हमारा स्वास्थ्य मंत्री से निवेदन है।
चलिए देखिए, लगातार जो भी है पैरामेडिकल के स्टूडेंट है, पैरामेडिकल के एसोसिएशन, तेजस्वी प्रसाद यादव जो बिहार के उप मुख्यमंत्री भी हैं और स्वास्थ्य विभाग भी उन्हीं के जिम्मे, स्वास्थ्य विभाग के मंत्री भी हैं, इनसे मुलाकात हुई। उन्होंने आश्वासन भी दिया है स्वास्थ्य मंत्री कि जल्द से जल्द इस बातों को लेकर हम मुख्यमंत्री से बात करेंगे और जल्द से जल्द जो भी स्वास्थ्य लैब टेक्नीशियन की जो भी प्रॉब्लम हो रही है, जो भी बहालियाँ रुके हुए, वो बहालियाँ को शुरू की जाएगा। इसी तरह आप तमाम खबरों के साथ बने रहे फर्स्ट बिहार से शैलेंद्र कुमार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.